हाय स्टूडेंट, आप सभी को स्वागत है आपके अपने channel concept with S K Verma में। आज जो है आप लोग को हम बताने वाले हैं जो भी सिमुलतला आवासीय विद्यालय का जो एग्ज़ाम जो है दिए हैं उसका जो है आज हम Question Analisis करने वाले हैं। ये आपका क्वेश्चन जो है Paper 1 है। Paper 1, Paper 1 का जो क्वेश्चन जो है आज इस वीडियो में हम बताएंगे क्वेश्चन को आंसर जो है क्या होगा और वो क्वेश्चन जो है आपको कहाँ से पूछा गया था, वो सारा चीज़ जो है बताने वाले हैं इस वीडियो में। जैसे यहाँ पे सबसे पहला जो क्वेश्चन देख पा रहे होंगे, क्योंकि अभी जो है हमने लाइव क्लास में जो है जो बता रहे थे उसमें वीडियो जो है काफ़ी धुंधला आ गया, इसीलिए हमको फिर से जो है ये आपका जो है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके जो है बनाना पड़ रहा है। तो देखिए यहाँ पे केवल आपको आंसर बताते जाएंगे। यहाँ पे कह रहा है कि यदि किसी वर्ग की भुजा में 20% की वृद्धि कर दी जाती है तो उसके क्षेत्रफल में प्रतिशत की वृद्धि क्या होगी। तो इसको प्रतिशत की वृद्धि करने के लिए आपको एक फार्मूला भी है, 20 प्लस 20 प्लस 20 गुना 20 बटा 100। ठीक है, इस तरह से फार्मूला है। डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, बीस बीस चालीस और प्लस दो दूनी चार, यानी चालीस और चार चौवालीस परसेंट। लेकिन आपको जो है ये हम तो शॉर्ट में बनाकर बता दिए 44%, लेकिन आपको जो है पूरा लॉन्ग प्रोसेस में जो है बनाना है जो, और ये लॉन्ग में बनाएंगे तभी जो है आपको 10 नंबर मिल सकता है। हम अभी केवल आंसर मिलाने के लिए शॉर्ट में केवल बना दे रहे हैं। अब बात है ये क्वेश्चन जो है आया कहाँ से, तब हमारे द्वारा जो बुक जो लिखा गया है सिमुलतला के प्रैक्टिस वर्क बुक, बहुत विद्यार्थी लोग जो है उसको बाय भी किए होंगे। तो प्रैक्टिस वर्क बुक में आप देखेंगे तो ये क्वेश्चन आपको हूबहू जो है मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद जो है अगला देखें यहाँ पे कि एक त्रिभुज की भुजाएं क्रमशः 15 सेंटीमीटर, 13 और 12 सेंटीमीटर है। उस वर्ग की भुजा ज्ञात कीजिए जिसका परिमाप दिए गए त्रिभुज के परिमाप का दुगना है। यानी कि ये भी क्वेश्चन जो है आपको प्रैक्टिस सेट से मिलेगा, प्लस प्रीवियस ईयर का भी ये क्वेश्चन जो है देखा जा रहा है, और क्योंकि पैटर्न केवल अंक चेंज है लेकिन पैटर्न सेम है। देखें तो 15, 13, 12 ये टोटल को जोड़ते हैं तो कितना आ जाएगा, 30 आ जाएगा, ये 40 आ जाएगा, क्योंकि दो तीन दो पाँच पाँच दस और तीन और एक चार, चालीस आ जाएगा। अभी 40 तो त्रिभुज का परिमाप है। अब कहता है कि वर्ग का जो परिमाप है वह त्रिभुज के परिमाप का दुगना है, यानी 40 का दुगना 80 हो जाएगा, तो 40 का दुगना 80 हो जाएगा। अब वर्ग का परिमाप क्या होता है, 4 गुना भुजा, तो 4 गुना भुजा, ठीक है, तो 4 से इसको काट देंगे, 10 बारी में 10 दूनी 20 आ जाएगा, यानी कि 20 सेंटीमीटर वर्ग का भुजा हो जाएगा। तो 1 के बी क्वेश्चन का जो है 20 सेंटीमीटर, यहाँ भी लड़का जो है बनाया है तो सही है 20 सेंटीमीटर।
अब उसके बाद जो है अगला क्वेश्चन अगर देखें, दो का ए क्वेश्चन, बारह श्रमिकों की कुल मजदूरी छः हज़ार रुपया प्रतिदिन है। इसमें जो है कोई विद्यार्थी अगर सोचे नहीं होंगे बढ़िया से तो ये क्वेश्चन देखे होंगे कि बारह श्रमिक की कुल मजदूरी छः हज़ार रुपया है, अब बा बाईस श्रमिक के पंद्रह दिन के मजदूरी क्या होगा। यहाँ पे प्रतिदिन कहने का मतलब जो है एक दिन की मजदूरी इतना है, तो बोलो तो बारह श्रमिकों का एक दिन की मजदूरी छः हज़ार है तो एक श्रमिक का एक दिन का मजदूरी क्या होगा, तो हम कहेंगे छः हज़ार बटा बारह। अब कह रहा है कि बाईस श्रमिकों का पंद्रह दिन की मजदूरी, तब बाईस गुना पंद्रह कर देंगे, ठीक है। और इसको जब हल करेंगे तो बारह बारह पच्चीस साठ यानी कि पाँच सौ, और फिर पाँच सौ में ये बाईस गुना पंद्रह, ये सबको तीनों को गुना कर देंगे, ठीक है। यानी पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, पचहत्तर सौ गुना ये आपको बाईस आ जाएगा, ठीक है। पचहत्तर सौ गुना बाईस तो आपका आ जाएगा एक छः पाँच और ट्रिपल जीरो यानी एक लाख पैंसठ हज़ार इस समथिंग इस तरह से आ जाएगा। आप गुना इसको कर लेंगे। अब उसके बाद जो है <clears throat> अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक प्लास्टिक के बॉक्स की लंबाई पंद्रह, चार और एक सेंटीमीटर है, उसमें छः घन सेंटीमीटर के आयतन के कितने रबड़ रखे जा सकते हैं। तो रबड़ का जो आयतन होगा, रबड़ का आयतन वो यहाँ पे दिया हुआ है छः घन सेंटीमीटर। अब ये बक्सा का आयतन जो होगा ये तीनों को गुना कर देंगे, पंद्रह गुना चार गुना एक तो हो जाएगा। और ये एक रबड़ का आयतन है छः, तो छः से भागा मार देंगे तो पंद्रह चौका साठ, साठ भागा छः यानी कि दस आ जाएगा। यानी रबड़ कितने रबड़ रखे जाएंगे तो दस रबड़ रखे जा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है देखते हैं, अगला प्रश्न है छः आठ पाँच दो से बनने वाली चार अंकों की सभी संख्या को लिखें और इन चारों अंकों से बनने वाली सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या को लिखें। तो इसे जितना भी संख्या बनेगा यानी छः आठ पाँच दो, फिर आठ पाँच दो छः, इसी तरह से जैसे देख पा रहे होंगे छः आठ पाँच दो, फिर आठ पाँच दो छः, फिर जो है पाँच दो छः आठ, फिर जो है दो छः आठ पाँच, इस तरह से ये सब संख्या जो है बनेगी। तो ये सबको आगे पहले लिखना है। उसके बाद कहता है इसमें से बनने वाली सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या को आप योगफल बताएं। तो सबसे बड़ी संख्या ये हो, नहीं ये नहीं आपका हो जाएगा। <clears throat> इसको सीरियल ढंग से अगर सजाएंगे तो आपको आठ छः आठ छः और पाँच दो हो जाएगा। ये जो है सबसे बड़ी संख्या हो जाएगा। सबसे छोटी संख्या दो पाँच छः आठ हो जाएगा, ठीक है। और इसमें भी और संख्या जो लिखाएगा, ठीक है, तो इसमें ये दोनों शामिल होगा, आठ छः पाँच दो, फिर दो पाँच छः आठ, इस तरह से जो है आप, आपको लिखना होगा। अब उसके बाद जो है इसमें जो सबसे बड़ी संख्या हम लोग देख लिए कि आठ छः पाँच दो बना, सबसे छो, छोटी संख्या दो पाँच आठ दो पाँच छः आठ बना। ये दोनों को जोड़ देंगे तो आठ दो दस, छः पाँच ग्यारह, एक बारह, छः पाँच ग्यारह एक बारह, आठ दो दस एक ग्यारह, यानी ग्यारह हज़ार दो सौ बीस आ गया। अगला जो है इसको एक्सपेंडेड फॉर्म में अगला क्वेश्चन को लिखना है इतना और इतना को, तो इसका आपका हो जाएगा चार हज़ार, ये हम शॉर्टकट में बता रहे हैं, जीरो प्लस साठ प्लस आठ। उसी तरह से इसको अगर लिखना होगा तो आठ हज़ार प्लस नौ सौ प्लस जीरो प्लस एक, इस तरह से आपको लिखाएगा, ठीक है, ये विस्तारित रूप में। लेकिन जो है आप इसको पूरा बढ़िया से अगर बनना बनाया हुआ अगर देखना चाह रहे हैं तो आप हमारे Telegram concept with S K Verma, ये मेरा चैनल है टेलीग्राम पे, वहाँ पे आप ज्वाइन हो जाए। उसमें जो है हम कल इसका जो है पीडीएफ सॉल्व करके जो है डाल देंगे, वहाँ से आप देखकर अपना मिला सकते हैं। अगला है कि दो संख्या का योगफल इतना है, एक छोटी संख्या इतना है, तो बड़ी संख्या क्या होगा। तो हम क्या करेंगे, ये वाला छोटी संख्या को इसमें माइनस कर देंगे। तो देखिए, तो यहाँ पे जो है पाँच, यहाँ पे देख पा रहे होंगे पाँच जीरो छः जीरो आठ जीरो छः, घटाना है कितना, जीरो नौ जीरो चार जीरो आठ, इसको माइनस करना है। छः की छः, दस में से नौ गया एक, ये सात बच जाएगा, तो सात में से जीरो गया सात, फिर दस में से चार गया छः, ये पाँच की पाँचों, दस में से आठ गया दो, ये चार, यानी इतना जिनको आया होगा उनका जो है सही होगा। अगला जो है देखते हैं कि एक बर्तन में चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर दही है, तो पाँच सौ मिलीलीटर धारिता वाले कितने गिलासों में दही भरा जा सकता है। ये भी आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही के तर्ज पर ही है। ये सारा क्वेश्चन अभी जो देख पा रहे होंगे यहाँ से यहाँ तक, ये सब के सब जो है प्रीवियस ईयर के तर्ज पर क्वेश्चन दिया हुआ है। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन को अगर देखें कि जो चार लीटर पाँच सौ मिलीलीटर है, तो इसको पूरा अगर करेंगे तो पैंतालीस सौ मिलीलीटर हो जाएगा। पैंतालीस सौ मिलीलीटर, अब पाँच सौ से इसमें भाग दे देंगे, डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा, पाँच से नौ बारी में कट जाएगा, अर्थात इसका सही आंसर हो जाएगा नौ गिलास। ठीक है, अगला जो है देखते हैं कि रेशमा ने चार किलोग्राम, दो किलोग्राम अंगूर, चार किलोग्राम आम, एक किलोग्राम अनार, ते पाँच किलोग्राम सेब खरीदा। तो आम की कीमत अस्सी रुपया है, अंगूर की कीमत आम की कीमत की दोगुनी है यानी कि एक सौ साठ रुपया है। अनार जो है दो सौ रुपये प्रति किलो है, जबकि सेब सौ रुपये प्रति किलो है। तो रेशमा द्वारा खर्च की गई कुल धनराशि ज्ञात करें।
तो इसमें जो है आपको जितना जो है खरीदा गया है आम और जितना रुपये प्रति के जी है उसको गुना करना होगा। तो चार किलो आई अस्सी, तो चार आठ चौका बत्तीस, तीन सौ बीस हो जाएगा आम। और अंगूर दो किलो, तो अंगूर का दाम जो है दुगना है, यानी अस्सी का दुगना एक सौ साठ, तो एक सौ साठ दूनी तीन सौ बीस अंगूर का भी हो जाएगा। अनार एक किलो तो उसका दो सौ, और फिर जो है पाँच किलो सेब, और सेब का कीमत जो है सौ रुपया है, यानी कि पाँच सौ। तो कितना हो जाएगा, पाँच दो सात, सात छः तेरह, यानी तेरह सौ चालीस आ जाएगा। तो सही आंसर इस प्रश्न का तेरह सौ चालीस। अगला जो है क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन हम ही जो है जो हम हमारे साथ जो है ऑनलाइन जो विद्यार्थी पढ़ते हैं उनको सबसे फर्स्ट टेस्ट जो है दो दिसंबर को लिए थे। तो दो दिसंबर को लिए थे, तो दो दिसंबर वाले क्वेश्चन में जब आप देखेंगे तो ये क्वेश्चन हूबहू जो है मिल जाएगा। ये कहीं प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन नहीं है, नहीं प्रैक्टिस सेट का क्वेश्चन है, बल्कि हमारे द्वारा जो लिया गया टेस्ट है वहीं से ये क्वेश्चन जो है हूबहू दे दिया गया है। अब पता नहीं कि मतलब वो एग्जामिनर को कैसे पता चल गया कि यही क्वेश्चन जो है हम बच्चे लोग को जो है दिए हैं, वही क्वेश्चन जो है पूरा हूबहू आ गया। देखिए कहता है कोई होटल वाले जो है सुबह में पैंतालीस लीटर, शाम के पचपन लीटर दूध लेता है, दोनों मिला के जो है सौ हो जाएगा और उसको चालीस रुपये लीटर जो है देता है। तो कितना कमाता है वो, चार हज़ार रुपया जो है वो प्रतिदिन कमाता है। तो सही आंसर चार हज़ार हो जाएगा। अब यहाँ पे सेक्शन बी, सेक्शन बी के बौद्धिक क्षमता के क्वेश्चन यहाँ पे है, उन उस क्वेश्चन के एनालिसिस को देख लेते हैं। तो जैसे यहाँ पे देख रहे होंगे पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है A one B, B two C, C three D, यानी ए बी सी तो डी हो जाएगा, फिर वन टू थ्री तो यहाँ पे फोर हो जाएगा, फिर बी सी डी तो ना ई हो जाएगा, यानी डी फोर ई हो जाएगा। फिर ये देख रहे हैं कि तीन बढ़ जा रहा है, ये यहाँ पे है ए डी जी व्हाट, तो इसमें तीन बढ़ रहा है तो डी हो रहा है, इसमें भी तीन, इसमें भी तीन, तो जी में तीन बढ़ेगा तो जे यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो सही आंसर इस प्रश्न का जो है आपको जे आंसर हो जाएगा। आगे है दो सौ के आधा सौ, सौ के आधा पचास, तो पचास के आधा आपका पच्चीस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दो का क्यू है आठ, तीन का क्यू सत्ताईस, चार का क्यू चौंसठ, तब पाँच का क्यू एक सौ पच्चीस। सही आंसर आपका जो है एक सौ पच्चीस हो जाएगा। अगला है ई विल ई, ये क्वेश्चन भी सभी विद्यार्थी को पढ़ाया हुआ है, और जैसे वर्ल्ड कप जो है अभी पढ़ा ही रहे थे लेकिन एग्जाम आ गया, तो वर्ल्ड कप में क्रिकेट वर्ल्ड कप जो है पढ़ा दिए थे, बाकी हॉकी फुटबॉल वाला भी पढ़ाना बाकी है, जो कल के क्लास में जो है इसको भी पढ़ाएंगे, ठीक है। जो सैनिक का एग्जाम दे रहे हैं उन लोगों के लिए जो है काफ़ी बेहतर हो जाएगा। तब देखिए यहाँ पे क्रिकेट विश्व कप जो है 2023 की मेज़बानी कौन सा देश कर रहा था, तो यहाँ पे 2023 में भारत ही इसका जो है मेज़बानी कर रहा था, तो सही आंसर आपका भारत हो जाएगा। और ये हुआ भी था भारत में, ये यहाँ पे जो नरेंद्र मोदी स्टेडियम है वहाँ, और पूरा विश्व रिकॉर्ड कर दिया था, पूरे दुनिया का सबसे बड़का जो है स्टेडियम है, सबसे ज़्यादा जो है ये इतिहास में आदमी जो है उस समय बैठा था। यानी अगर उसकी आंकड़ा की अगर बात करें तो आंकड़ा भी जो है क्लास में आपको बताए होंगे कि लगभग जो है वो बारह लाख बारह लाख पचास हज़ार तीन सौ समथिंग, इस तरह से तीन सौ सड़सठ शायद था, इतना जो है मतलब आदमी जो है उसमें स्टेडियम में बैठकर उसका आनंद जो है उठा रहा था। अगला जो है क्वेश्चन की अगर बात करें तो कहता है निम्न में से कौन से भिन्न है। तो देखिए गोला, प्रिज्म, घना, ये सब जो है थ्री डी आकृति है, लेकिन प्रिज्म जो है, ये वृत्त जो है ये आपका टू डी आकृति है। तो इसी कारण इसका सही आंसर जो हो जाएगा वृत्त हो जाएगा। तो इसमें लिखना था कि सभी जो है थ्री डी आकृति है, बाकी वृत्त जो है ये टू डी आकृति है। आगे जो है ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है, ये किसी भी तरह के जो है बच्चे जो है इसको क्वेश्चन को बना लेंगे। प्रसिद्ध स्वर्ण मंदिर कहाँ पे है? अमृतसर है, अमृतसर पंजाब में, ठीक है। तो इसका सही आंसर अमृतसर। अगला है ए बी सी डी का कोड एक दो तीन चार है, तो इतना का क्या होगा, यानी ए पहला स्थान पे आता है तो एक लिखा हुआ है, बी दूसरा स्थान पे आता है तो दो, सी तीसरा स्थान पे तो तीन, डी चौथा स्थान पे तो चार। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा सी तीसरा स्थान पे, ई पांचवा स्थान पे, जी सातवां स्थान पे, आई नौवां स्थान पे, यानी पैंतीस उनासी जो है सही आंसर हो जाएगा। अब इस प्रश्न को अगर देखा जाए तो इसको हम अलग अलग रंग द्वारा हम व्यक्त करते हैं। जैसे पहले इसका आंसर देखिए कितना होगा, क्योंकि इसमें अधिकांश बच्चे जो हैं गलती किए होंगे। तो इसमें जो है देखें सबसे पहले यहाँ पे इसमें देखें तो तीन गो त्रिभुज बन रहा है, है ना। जैसे इसमें तीन त्रिभुज कौन-कौन बन रहा है उसको हम काउंट करके आपको बताते हैं। जैसे ये बड़ा जो अभी दिखाएं वो वाला हो गया, फिर ये हो गया और ये हो गया, यानी तीन गो। नीचे उसी तरह से ये वाला बन गया है ना, तो वो तीन प्लस फिर नीचे भी तीन बन गया, फिर जो है ये, ये दो गो बन गया तो दो गो और हो गया। पूरा बड़ा में अगर देखें तो ये बड़ा में जो है ये वाला हो गया और बीच से इसे पारल है तो ये वाला और फिर ये वाला हो गया, यानी दो गो और हो गया, तीन गो और हो गया, ठीक है। अगर उसके बाद फिर अगर देखें कि और कौन वाला हो सकता है तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा, अब जो है आपको यही जो है इतना ही पर कुछ विद्यार्थी जो है इसका सही आंसर कर दिए होंगे, लेकिन हम आप लोग को बता रहे हैं कि और भी इसमें हो सकता है। कौन, जैसे ये वाला जो है आप लोग ध्यान नहीं दिए होंगे, यहाँ से ऐसे ऐसे और ऐसे, ये फिर यहाँ से ऐसे और ऐसे, यानी दो और बढ़ बन गया, तो कुल मिला के कितना हो गया तेरह। तो सही आंसर जो इसमें त्रिभुजों की संख्या तेरह होगा। तो आपको सबको नाम लिखना था, जैसे ए बी सी डी जो है ऐसे कर देते हैं, उसको बना कर लिखते हैं तेरह को निकाल निकाल के, तो सही आंसर आपका तेरह आ जाएगा। अधिकांश व्यक्ति प्रश्न को गलती किए होंगे, लेकिन जो अच्छे से इसको देखे होंगे बनाए होंगे उनका सही भी होगा। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, एक गुना एक प्लस एक गुना एक, एक गुना दो, दो गुना तीन, छः गुना चार, चौबीस गुना पाँच, तो चौबीस पचे एक सौ बीस। तो सही आंसर इसका कितना हो जाएगा एक सौ बीस।
अगला है नागालैंड की राजधानी कहाँ है? तो काफ़ी जो है सड़ेल क्वेश्चन है, क्योंकि नागालैंड की राजधानी कौन बच्चा जो है नहीं जानता है तैयारी करने वाला, तो इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा कोहिमा, इसका सही आंसर कोहिमा हो जाएगा। अगला है चंद्रयान थ्री चंद्रमा के किस ध्रुव पर उतारा गया? तो ये भी काफ़ी जो है प्रचलित और चर्चित क्वेश्चन है। ये दक्षिणी ध्रुव पर भारत जो है ये सॉफ्ट लैंडिंग जो है चंद्रयान थ्री को कराया था और ये पूरा जो है सॉफ्ट लैंडिंग दक्षिणी ध्रुव पर कराने वाला पहला देश जो है भारत बन गया था। तो खैर इसके बारे में सभी लोग को जो है पता होगा। अगला जो है कहता है फियर को तीस लिखा जाता है तो हेयर को क्या लिखा जाता है? इसमें एफ जो है जितना स्थान पे ए बी सी डी में आता है उसको आप देखें, छठा स्थान पे आता है, ई पांचवा स्थान पे आता है, ए पहला स्थान पे, आर अठारह स्थान पे, सबको अगर जोड़ेंगे तो आपको तीस आ जाएगा। उसी तरह से हेयर में सबको जोड़ेंगे तो आपको छत्तीस आ जाएगा, क्योंकि एच आठवां स्थान पे, एक ए पहला स्थान पे, आई नौवां स्थान पे, आर अठारह स्थान पे, जोड़ेंगे तो छत्तीस आ जाएगा, सही आंसर छत्तीस। अगला कहता है तीन सौ पाँच सौ से कितना ज़्यादा है, यानी कितना परसेंट ज़्यादा है, तो तीन सौ नहीं कितना प्रतिशत कम है, तो ये तीन सौ जो है दो सौ कम है, तो हम कहेंगे दो सौ बटा पाँच सौ गुणा सौ, तो जीरो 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 काट देंगे, पाँच से पाँच दूनी दस बीस, बीस दूनी चालीस, यानी कि चालीस परसेंट कम है। ठीक है, यानी कि तीन सौ कितना कम है पाँच सौ से, चालीस परसेंट, तो सही आंसर चालीस परसेंट। अगला जो है क्वेश्चन देखे, कहता है कि नौ बजे, नौ पंद्रह बजे घड़ी के दोनों कांटों के बीच कितने डिग्री का कोण बनेगा। तो इसमें जो है एक हम आप लोगों को जब कैलेंडर और घड़ी पढ़ा रहे होंगे तो हम ये बताए होंगे कि इसमें जो है सबसे आसान तरीका है कि एक नौ पे सुई होगा, अब पंद्रह मिनट हो रहा है तो इसका मतलब तीन पे सुई होगा। तो जैसे ये घड़ी है, ये आप जैसे घड़ी देखते होंगे बारह छः नौ ये तीन, तो एक से दो यानी कि ये जो एक से दो के बीच जो गैपिंग है उसके बीच में तीस डिग्री का कोण बनता है। तो नौ, नौ पे एगो तीन पे, तो कितना गैपिंग हो जाएगा, छः गो के खाना का गैपिंग हो जाएगा। तो एक खाना में छः डिग्री, एक खाना में तीस डिग्री, तो छः खाना में छः गुना तीस डिग्री। अब बताया था कि घंटा वाली सुई मिनट वाली सुई से आधा आगे रहेगा तो मिनट के आधा जोड़ देना है। ठीक है, तो जोड़ेंगे, पंद्रह मिनट हो रहा है तो पंद्रह के आधा साढ़े सात। ठीक है, तो छः अठारह एक सौ अस्सी प्लस साढ़े सात बराबर कितना हो गया, एक सौ सतासी दशमलव पाँच। तो करेक्ट आंसर एक सौ सतासी दशमलव पाँच हो जाएगा। ठीक है, तो ये इस प्रश्न का जो है अधिकांश विद्यार्थी जो है गलती बनाए होंगे, जो पढ़े नहीं होंगे वो। ठीक है, लेकिन हमारे जो भी विद्यार्थी हैं, ऑनलाइन हो का हो विद्यार्थी या ऑफलाइन का, सभी लोग जो है इसको सही किए हैं, क्योंकि उन लोग को हाल ही फिलहाल जो है पढ़ाया गया था। अगला जो है देखेंगे कि हमारे वर्तमान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के ठीक पहले, अब देखिए इसमें भी जो है बहुत सारे विद्यार्थी जो है गड़बड़ा गए होंगे। यहाँ पे कह रहा है कि द्रौपदी मुर्मू के पहले तो रामनाथ कोविंद होगा, रामनाथ कोविंद। अगला कहता है कि कुछ देर जो है पूरब दिशा की ओर चलता है, रीना अपने दाहिनी ओर मुड़ता है, मतलब नीचे की ओर जाती है, फिर जो है दाहिनी चलने के बाद जो है बाईं ओर मुड़ जाती है, तो किस दिशा में जा रही है? तो पूर्व दिशा में, तो सही आंसर पूर्व दिशा इसका हो जाएगा। अगला जो है कि पांचवी कक्षा के सभी विद्यार्थी, हाँ ये भी देखो, कहता है रमेश की स्थिति शुरू से सातवीं है, अंतिम से भी सातवीं है, तो हम बताए होंगे कि रैंक इधर से सातवीं है, इधर से भी सातवीं है, तो rank one plus rank two minus one बराबर टोटल हो जाता है, ठीक है। तो सात प्लस सात चौदह, चौदह में से एक गया तेरह, तो इस प्रश्न का सही आंसर तेरह हो जाएगा, ठीक है। अगला जो है देख सकते हैं यहाँ पे कह रहा है कि राजू और उषा दोनों भाई बहन हैं, दोनों भाई बहन हैं। फिर कहता है एक तस्वीर, राजू जो है उषा को एक तस्वीर दिखाते हुए कहता है कि तस्वीर में जो व्यक्ति हैं वो अपने पिताजी के पिताजी हैं, तब पिताजी के पिताजी दादा होंगे, यानी कि तस्वीर वाले व्यक्ति उषा के कौन से रिश्ते में आते हैं, तो तस्वीर वाले दादाजी आते हैं, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा आपका दादाजी, ठीक है। अगला देख सकते हैं यहाँ पे, अब ये क्वेश्चन जो है कहता है बेमेल नाम को चुने, तो रोनाल्डो ये आपका फुटबॉलर है, मेसी भी फुटबॉलर है, सुनील छेत्री फुटबॉलर है, लेकिन विराट कोहली एक क्रिकेटर है, इसलिए सही आंसर जो है ये आपका विराट कोहली हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन देखेंगे कि भारत की मुद्रा का नाम जो है रुपया है, तो बांग्लादेश का क्या हो जाएगा? टक्का हो जाएगा। बांग्लादेश का यहाँ पे क्या हो जाएगा? टक्का, टका, ठीक है। अगला जो है देखेंगे कि चिड़िया जिस तरह से संबंध जो है घोंसला से रखती है, उसी तरह से घोड़ा जो है अस्तबल से संबंध रखेगा, अस्तबल, ठीक है, अस्तबल से। उसके बाद जो है आगे देखें कि संपूर्ण कोण और समकोण की माप कितने डिग्री का अंतर होता है, तो सम, संपूर्ण कोण मतलब 360, समकोण मतलब 90, दोनों को माइनस कर देंगे तो 270 डिग्री आ जाएगा। अगला है इसमें अगर ये क्वेश्चन देखें तो पाँच के स्क्वायर पच्चीस, तो छः के स्क्वायर छत्तीस यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अगला लास्ट क्वेश्चन है कि 24 घंटे के प्रारूप में पाँच पीएम को आप क्या लिखेंगे, तो बारह पाँच सत्रह पीएम जो है लिख देंगे यहाँ पे, क्योंकि बारह में जो है जोड़ देते हैं उस समय को तो सत्रह बज जाएगा। तो यहाँ पे अगर कुल मिलाकर कहा जाए तो जो भी विद्यार्थी अगर इस क्वेश्चन को पूरे डेढ़ सौ में गलती करने वाला जो क्वेश्चन था, एक दो क्वेश्चन था, ठीक है। पहला तो ये आपको घड़ी वाला जो है सब गलती किए होंगे, दूसरा जो है, दूसरा जो गलती करने वाला जो है यहाँ पे हम बता रहे थे, कहाँ जाए, हाँ त्रिभुज वाला में गलती किए होंगे। यानी एवरेज रूप में अगर दो गलती जो है अगर सब लोग विद्यार्थी अगर किए होंगे, कुछ लोग का सही भी होगा कुछ लोग नहीं भी होगा, यानी कि अगर कहा जाए तो एक सौ चौवालीस से लेकर छियालीस तक का जो है ये एवरेज अंक है। तो इस इतना अगर जिन विद्यार्थी का आ रहा है अंक या इससे जो प्लस आ रहा है तो समझिए कि आप जो है एकदम बिल्कुल सेफ जोन में है, आपको इसमें सोचने की ज़रूरत नहीं है। मैथ जो है आप बढ़िया से बनाए होंगे पूरे लॉन्ग प्रोसेस से, तो समझ जाइए कि आपको जो है डेढ़ मतलब जो नंबर आएगा वो अच्छा खासा जो है आ जाएगा। ठीक है, तो कुछ विद्यार्थी जो है इस जोन में होंगे। अब यानी कि कुल मिलाकर ये कहा जाए कि जो Paper 1 जो है काफ़ी इजी था, क्योंकि अधिकांश क्वेश्चन जो है यहाँ पे देख पा रहे हैं कि प्रीवियस ईयर के तर्ज पर ही क्वेश्चन है। कुछ क्वेश्चन जो है जो अलग जो आ, मेरे यहाँ जो है जो विद्यार्थी कुछ लोग नहीं पढ़ते हैं उन लोग को पता नहीं इस टाइप के क्वेश्चन जो है पढ़ाया गया हो या ना हो, लेकिन फिर भी जो है अगर हमारे वो बुक को फॉलो किए होंगे या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखकर जो है अगर आए होंगे तो उनको निश्चित तौर पे जो है अधिकांश क्वेश्चन बन जाएगा। क्योंकि मैथ में अगर एक क्वेश्चन अगर किसी से गलती हो जाए तो समझ जाना रिजल्ट की आशा जो है छोड़ देना ही ठीक होता है, क्योंकि सीधा ही दस नंबर घट जाएगा। एक क्वेश्चन मैथ का गलती हुआ है इसका मतलब जो है आपका दस नंबर आप खो दिए, दस नंबर खो दिए इसका मतलब रिजल्ट खो दिए। ठीक है, मैथ में गलती तो होना ही नहीं चाहिए। ठीक है, तो आप ये पूरी बात को जो है समझें। अब जो है Paper 2 की बात आती है, तब Paper 2 में यानी कि Paper 2 में भी अधिकांश क्वेश्चन जो है आप जैसे कि कुछ ही दिन पहले जो है एक मेंस के लिए जो है बुक निकाले थे, एक मेंस के लिए जो बुक निकाले थे है ना, प्रैक्टिस सेट, तो उस प्रैक्टिस सेट को अनुभव के आधार पर निकाला गया था, लेकिन ऐसा हुआ कि एकदम सही में पैटर्न जो है लड़ गया, यानी प्रत्येक क्वेश्चन उसमें दो दो नंबर का जो है बनाए थे, टेस्ट भी आप लोग को लेते थे तो दो दो नंबर के लेते थे, और जस्ट लाइक जो है वैसे ही आ गया सारा क्वेश्चन दो दो नंबर के। आपको जो है उसमें एकदम आराम मिला होगा कि जैसे पढ़ते थे, जैसे पढ़ते समय टेस्ट देते थे वैसे ही पुनः एक टेस्ट देने के लिए आ गया, तो आपको इसमें कोई दिक्कत जो है नहीं हुआ होगा। अब जो है आपको हम ये भी बताएंगे, कॉपी में अगला दिन दिखा कर बताएंगे कि देखिए पढ़ाया हुआ ये है, और मतलब चाहे विद्यार्थी जो भी देख रहे होंगे, जो पढ़े हैं हमसे ऑफलाइन या ऑनलाइन, वो आप चैट सेक्शन में जो है कमेंट बॉक्स में आप लिख कर भी बता सकते हैं हम जो है सही बोल रहे हैं या नहीं। ठीक है, I hope आप लोग को इस वीडियो से बेहद जो है लाभ मिला होगा, आप इसे अपना मिला लिए होंगे। फिर हम लोग मिलते हैं सेकंड पेपर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।